नमस्कार दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ sweet corn की सब्ज़ी और सिंपल रोटी या चपाती। सब्ज़ी और रोटी का कॉम्बिनेशन तो वैसे ही हमारे देश में बहुत पसंद किया जाता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम रोटी बनाने के लिए डो तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे 2 कप गेहूं का आटा लिया है। आटा गूंदने के लिए 1 कप पानी लिया है। आप चाहें तो आटे में नमक या रिफाइंड ऑयल भी मिला सकते हैं, इससे रोटी और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। थोड़ा थोड़ा पानी आटे में ऐड करके एक नॉर्मल डो तैयार करेंगे। डो बहुत ज़्यादा कड़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए। आटे को मैंने 3-4 मिनट अच्छे से गूंद लिया है। तो अब हम इसे यहाँ पे इससे ज़्यादा नहीं गूंदेंगे और 10-15 मिनट के लिए इसे साइड में रख देंगे। इतना आटा गूंदने के लिए 1 कप पानी में 2 टेबलस्पून पानी बच गया है। तो अब हम सब्ज़ी बनाने के तरफ चलते हैं। गैस को मैंने ऑन कर दिया है और मीडियम फ्लेम पे एक कढ़ाई रख दी है। अब हम इसमें 4 चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देंगे और तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तेल के गर्म होते ही आधा टीस्पून जीरा डाल दिया है और जीरा के क्रैकल होते ही मैंने यहाँ 2 प्याज चॉप करके डाल दी है। प्याज के साथ ही एक हरी मिर्च भी चॉप कर लिया था, उसे भी ऐड कर दिया है और अब प्याज को हल्का फ्राई कर लेंगे। इसी स्टेज पे मैंने 1 टेबलस्पून कसूरी मेथी ऐड कर दी है, जिससे वो भी प्याज के साथ थोड़ी फ्राई हो जाए। प्याज फ्राई हो चुकी है तो मैंने यहाँ पे 2 टमाटर चॉप करके डाल दिए हैं। अब हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1 टीस्पून धनिया पाउडर और नमक ऐड कर दिया है। अब इन सबको फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो प्याज और टमाटर को रफली काटने के बाद उसे फ्राई करके उसका पेस्ट बनाकर भी सब्ज़ी में ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे 4-5 मिनट के लिए कवर कर देंगे।
5 मिनट हो चुके हैं, तो अब हम ढक्कन हटा देते हैं। ये देखिए, टमाटर गल चुके हैं और मसाले पक चुके हैं। तो अब हम एक स्पैचुला की हेल्प से इसे मैश कर लेंगे ताकि ये सब मिल जाएं। और अब मैंने यहाँ पे 2 टेबलस्पून दही लिया है, इसे अच्छे से फेंट लिया है और इसे अब सब्ज़ी में ऐड कर देंगे। दही को सब्ज़ी में डालते ही बराबर चलाते रहना है। आप दही की जगह घर की मलाई या क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। दही खट्टी नहीं होनी चाहिए। और अब मैंने यहाँ पे दही वाली कटोरी से एक कटोरी पानी ऐड कर दिया है। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप पानी ज़्यादा डाल सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पे 1 कप sweet corn डाल दिया है। आप चाहें तो sweet corn को बॉईल करके भी डाल सकते हैं। मैंने sweet corn को बॉईल नहीं किया है, इसलिए इसे मैं 7 से 8 मिनट तक पका लूँगी और बीच-बीच में चलाती रहूँगी। 8 मिनट हो चुके हैं, तो अब हम ढक्कन हटा के देख लेते हैं। ये देखिए, sweet corn ग्रेवी के साथ मिल चुके हैं और पक चुके हैं। इसका मतलब है कि सब्ज़ी तैयार है। तो अब लास्ट में मैंने इसमें 1 टीस्पून गरम मसाला डालकर और थोड़ी सी हरी धनिया डालकर गैस ऑफ कर दिया है। सब्ज़ी बन चुकी है, तो अब हम रोटी की तरफ चलते हैं। 15 मिनट हो चुके हैं, तो अब हम आटे को हल्का सा मसल लेंगे। रोटी बनाने तो सभी को आती है और हम सभी जानते हैं कि रोटी को हम तवे पे भी सेक सकते हैं और डायरेक्ट फ्लेम पे भी सेक सकते हैं। तो मैं ये दोनों तरीके से बनाऊंगी। अब मैंने थोड़ा सा आटा डो में से निकाल लिया है और उसकी इस तरीके से लोई काट ली है। एक लोई को ले लिया है और सूखे आटे में डस्ट करके उसे बेलना शुरू कर दिया है। रोटी का साइज़ आप बड़ा छोटा अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ की रोटी बना रही हूँ। गीला आटा गूंदने से आटा बेलन और चकले में चिपकता है। कड़ा आटा गूंदने से आटा फटने लगता है, लेकिन नॉर्मल आटा गूंदने से ना आटा चिपकता है और ना ही फटता है। रोटियां बहुत अच्छे से बेली जा सकती हैं। तो इसी तरीके से हम दूसरी रोटी को भी बेल लेंगे। तवा गरम हो चुका है, तो अब मैंने इस पे रोटी डाल दी है।
30 सेकंड के बाद रोटी को पलट दिया है। रोटी को दूसरे साइड से अच्छे से सीकने देंगे। जब वो दूसरे साइड से पक चुकी होगी तब हम उसे पलट देंगे। और अब एक साफ़ कपड़े की हेल्प से उसे प्रेस करते हुए फुला लेंगे। रोटी को पलट देंगे। ये देखिए कितनी अच्छी रोटी बनकर तैयार है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। अब मैं दूसरे तरीके से रोटी बनाऊंगी। तवे पे हम रोटी को डाल देंगे और थोड़ी देर के बाद इसे पलट देंगे। पलटने के बाद इसे दूसरे साइड से अच्छे से सेक लेंगे। इसे दूसरे साइड से तब तक सेकना है जब तक इसमें डार्क ब्राउन कलर की चित्तियां ना आ जाएं। ये देखिए, ये दूसरे साइड से सिक चुकी है। तो अब मैंने इसे चिमटे से उठाकर डायरेक्ट फ्लेम पे डाल दिया है और गैस की फ्लेम मीडियम रखी है, नहीं तो रोटी जल जाएगी। और अब ये देखिए रोटी तैयार है। और दूसरी तरफ मैंने तवा गरम है तो उस पर तीसरी रोटी डाल दी है। और इस तरीके से हम सारी रोटियां बना लेंगे। सब्जी और रोटी तैयार है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। वैसे तो sweet corn की सब्ज़ी के साथ पूड़ी, पराठा, राइस सभी बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन गरम-गरम रोटी के साथ ये सब्ज़ी बहुत मज़े की लगती है। दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी नई रेसिपी के नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।